स्वागत है। मैं हूं कपिल मिश्रा। लेकिन इस वक्त की बड़ी और अहम खबर Delhi से आ रही है, जहां पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। तो खबर Delhi से, इलाहाबाद हाई कोर्ट में अब नहीं होगी अंतिम सुनवाई, लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। तो इस वक्त की बड़ी खबर Delhi से, जहां पर टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला, लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला, इलाहाबाद से लाए टेनी अपना वकील, नहीं तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की होगी सुनवाई। प्रभात गुप्ता के भाई राजीव गुप्ता हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। तो राजीव, पूरे मामले को लेकर क्या कहेंगे अब? तो शायद हमसे संपर्क उनका टूट गया है। तो आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां पर आप टेनी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। खबर Delhi से, इलाहाबाद हाई कोर्ट में अब नहीं होगी अंतिम सुनवाई, लखनऊ बेंच में होगी। राजीव गुप्ता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राजीव, अब लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को सुनवाई, क्या कुछ कहेंगे पूरे मामले को लेकर?
सर, हम और हमारा परिवार न्याय के इंतजार में थक गया। 22 साल हो गए भाई की हत्या हुई, दिन दहाड़े हत्या हुई और जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री टेनी है, उन्होंने मुकदमे को हर बार में कहीं ना कहीं कहीं उनके वकील को कोविड हो जाता है, कहीं उनके वकील है नहीं, सीनियर लॉयर सारे वकील उनके लखनऊ हाईकोर्ट में खड़े हैं, उसके बावजूद इलाहाबाद का वकील चाहिए। चीफ जस्टिस लखनऊ हाईकोर्ट ने उनकी याचिका खारिज कर दी, फिर वो सुप्रीम कोर्ट चले गए, बार बार उन्हें समय मिल रहा था। माननीय हाईकोर्ट ने 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई की तारीख लगाई। सुप्रीम कोर्ट ने आज उनकी ट्रांसफर याचिका को खारिज कर दिया है। हम माननीय सुप्रीम कोर्ट को तहे दिल से धन्यवाद देते हैं कि ईश्वर की शक्ति माननीय सुप्रीम कोर्ट के पास थी, इसलिए आज जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उस याचिका को खारिज करते हुए अंतिम 10 नवंबर को सुनवाई का आदेश जारी कर दिया है। अब हमें न्याय की आस है। हमारे मुकदमा जो पिताजी ने लिखाया उनका स्वर्गवास हो चुका, चश्मदीद गवाह जगदीश यादव का स्वर्गवास हो चुका, दूसरे चश्मदीद गवाह संजीव गुप्ता का स्वर्गवास हो गया, लेकिन न्याय नहीं मिला। हमें बहुत अफसोस है इस बात पे, देर से मिला न्याय, न्याय कैसे मान लिया जाएगा। लेकिन जब भी माननीय सुप्रीम कोर्ट को बहुत बहुत धन्यवाद, अपने पूरे परिवार की ओर से मैं धन्यवाद देते हैं कि हमें न्याय की उम्मीद है। आपको भी धन्यवाद।
चलिए राजीव, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ प्रभात गुप्ता के भाई राजीव गुप्ता, जो कि कहीं ना कहीं कोर्ट के फैसले से खुशी जाहिर करते हुए दिखाई दिए और कहा कि अब उन्हें उम्मीद है कि फैसला और न्याय उनके पक्ष में होगा। तो खबर इलाहाबाद से थी, जहां पर अब लखनऊ में 10 नवंबर को सुनवाई होगी। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का एक बड़ा फैसला। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला। इलाहाबाद से लाए टेनी अपना वकील, नहीं तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हो सुनवाई। तो Delhi से खबर, जहां पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। इलाहाबाद हाई कोर्ट में अब नहीं होगी अंतिम सुनवाई। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला। तो खबर Delhi से, इलाहाबाद से लाए टेनी अपना वकील, नहीं तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हो सुनवाई। Delhi से बड़ी खबर, जहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला। इलाहाबाद हाई कोर्ट में अब नहीं होगी अंतिम सुनवाई। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला।
लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला। इलाहाबाद से लाए टेनी अपना वकील। लखनऊ बेंच में होगी 10 नवंबर को अंतिम सुनवाई। टेनी मामले में CJI का बड़ा फैसला।
प्रभात गुप्ता के 22 साल होने के बाद आज माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया है कि लखनऊ हाई कोर्ट में ही प्रभात भाई की हत्या की अंतिम सुनवाई होगी और उस अंतिम सुनवाई की तारीख 10 नवंबर को तय कर दी है। पहले से माननीय हाई कोर्ट ने तय कर रखी थी। अब हमें न्याय की उम्मीद है कि हमारे बड़े भाई जो लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्र नेता थे, उनकी हत्या की सुनवाई अंतिम सुनवाई हो जाएगी और हमें न्याय की उम्मीद है।